Dhyeya TV में आप सभी का स्वागत है। न्यूज़ दिस आवर प्रोग्राम में हम बात करेंगे राष्ट्रीय gene bank की। हाल ही में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री ने दुनिया के दूसरे सबसे बड़े अत्याधुनिक राष्ट्रीय gene bank का उद्घाटन किया। ये उद्घाटन राष्ट्रीय पादप आनुवंशिक संसाधन ब्यूरो यानी एन में किया गया। जीन आनुवंशिकता की बुनियादी भौतिक और फंक्शनल इकाई होती है। ये डीऑक्सीरिबोन्यूक्लिक एसिड यानी DNA से बने होते हैं, जबकि gene bank एक प्रकार का बायो रिपॉजिटरी होता है जहां आनुवंशिक सामग्री को संभाल कर रखा जाता है, यानी बीज पौधों एवं ऊतक संवर्धन आदि के संग्रह को संरक्षित किया जाता है। राष्ट्रीय पादप आनुवंशिक संसाधन ब्यूरो के बारे में आपको बताएं तो ये भारत में पादप आनुवंशिक संसाधनों के प्रबंधन के लिए एक नोडल संस्था है। ये भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी ICAR के तहत काम करता है। ये देशी और विदेशी पौधों के आनुवंशिक संसाधनों के रिसर्च, संग्रह और इनसे जुड़े अन्य कामों के लिए समन्वय करता है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके 10 क्षेत्रीय स्टेशन हैं। National gene bank की स्थापना साल उन्नीस सौ छियानवे में पादप आनुवंशिक संसाधनों के बीजों को संरक्षित करने के लिए किया गया था। इसमें बीजों के रूप में लगभग 10 लाख जर्म प्लाज्म को संरक्षित करने की क्षमता है। बता दें कि जर्म प्लाज्म जीवित ऊतक होते हैं, इनसे नए पौधे उगाए जा सकते हैं। और अब नज़र डालते हैं इस कार्यक्रम पर आधारित प्रश्न पर। राष्ट्रीय पादप आनुवंशिक संसाधन ब्यूरो के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? पहला, ये भारत में पादप आनुवंशिक संसाधनों के प्रबंधन के लिए एक नोडल संस्था है। दूसरा, ये भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी ICAR के तहत काम करता है। आपके ऑप्शंस है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, अथवा डी इनमें से कोई नहीं। आप अपने उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं।